शिम बाबा याद है ना? जो बाब को याद नहीं करते, किसी को सुख नहीं देते, वे अपना ही अकल्यान कर रहे हैं। देखो बांधेली आत्माएं पवित्रता के लिए कितनी मारें खाती हैं। और फिर भी बाब को प्रेम से याद करती हैं। खुशी के मारे प्रेम के आसु भी आजाते हैं। तो ऐ ऐसे बच्चों को बाप भी याद करते हैं। फिर बाबा ने कहा देही अभीमानी बनने से ही भूत निकलेंगे। ऐसे भी नहीं कि फट से सब के भूत निकल जाएंगे। हिसाब किताब जब चुक्तु हो जाएंगे फिर चलन अनुसार पद पाएंगे। जो जितना बाब के मददगार बनते हैं, सर्विस करते हैं, वे उतना ही खुश्बुदार फूल बनते हैं। महारती वह है जो ज्ञान सुनकर धारन करते हैं और फिर औरों को सुनाते रहते हैं। जो सुनाते नहीं वह कोई काम के नहीं। बाबा ने कहा यह है इश्वरिय सभा इसमें कोई पतित बैठ नहीं सकता। अगर कोई छिपकर बैठते हैं तो उसकी चोट भी लगती है। एकदम गिर पड़ेंगे। पहले से भी ज्यादा पत्थर बुद्धी हो जाएंगे। तुम्हें तो सच्चे बाब के साथ सच्चा होकर रहना है। सच्चे रहेंगे तो अपनी राजधानी में आकर डांस करें और लास्ट में बाबा ने कहा जैसे ब्रह्मा बाप ने अपने शरीर सहित, मित्र संबंधी आदी सब कुछ बाबा को समर्पन कर दिया, ऐसे तुम बच्चों को भी फोलो करना है। शुबाबा को अपना वारिस बनाना है। और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से। मुरली का सार मीठे बच्चे बाब की सकाश लेने के लिए खुशबुदार फूल बनो। सवेरे सवेरे उठकर याद में बैठ प्यार से बाबा से मीठी मीठी बातें करो। प्रश्ण बाब को सब बच्चे नमबर वार याद करते हैं। लेकिन बाब किन बच्चों को उत्तर जो बच्चे बहुत मीठे हैं, जिने सर्विस के बिना और कुछ सूजता ही नहीं, जो अती प्रेम से बाप को याद करते, खुशी में प्रेम की आंसू बहाते, ऐसे बच्चों को बाप भी याद करते हैं, बाप की नजर फूलों तरफ जाती है, कहेंगे फलानी आत्मा बड़ी अच्ची है, यह आत्मा जहां सर्विस देखती भागती रहती है, अनेकों का कल्यान करती है, तो बाप उसे याद करते हैं, ओम श्यांती, बाप बैठ कर सब आत्माओं को समझाते हैं, शरीर भी याद पड़ता, तो आत्मा भी याद पड़ती शरीर बिगर आत्मा को नहीं याद किया जा सकता समझा जाता है यह आत्मा अच्छी है यह बाहिय मुखी है यह इस दुनिया का सैर आदी करना चाहती है यह उस दुनिया को भूली हुई है पहले उनका नाम रूप सामने आ जाता है फलाने की आत्मा को याद किया जाता है फलाने की आत्मा अच्छी सर्विस करती है इनका बुध्धी योग बाबा के साथ है इनमें यहे यहे गुण है पहले शरीर को याद करने से फिर आत्मा याद आती है पहले शरीर याद आएगा क्योंकि शरीर बड़ी चीज है ना फिर आत्मा जो सोक्षम बहुत छोटी है वह याद आएगी इन बड़े शरीर की कोई महिमा नहीं की जाती है महिमा आत्मा की ही की जाती है इनकी आत्मा अच्छी सर्विस करती है फुलाने की आत्मा इनसे अच्छी है पहले तो शरीर याद आता है बाप को तो अनेक आत्माओं को याद करना पड़ता है शरीर का नाम याद नहीं आता सिर्फ रूप सामने आता है फुलाने की आत्मा कहने से शरीर जरूर याद पड़ता है जैसे समझते हो इस दादा के शरीर में शुवाबा आते हैं जानते हैं इनके तन में बाबा है शरीर जरूर याद पड़ेगा पूछते हैं हम कैसे याद करें शुवाबा को ब्रह्मा तन में याद करें या परमधाम में याद करें बहुतों का प्रशन उठता है बाबा कहते हैं याद तो आत्मा को ही करना है परन्तु शरीर भी जरूर याद आता है पहले शरीर फिर आत्मा बाबा इनके शरीर में बैठा है तो जरूर शरीर याद आएगा अर्थात ब्रह्मा करतन याद आएगा फलाने शरीर वाली आत्मा में यह गुण है बाबा भी देखते रहते हैं कौन मुझे याद करते हैं किस में बहुत गुण है किस किस फूल में खुश्बू है फूलों से सब का प्यार होता है गुल्दस्ता बनाते हैं उसमें राजा, रानी, प्रजा भिन भिन फूल, पत्ते, आदी सब बनाते हैं बाप की नजर फूलों की तरफ जाएगी कहेंगे फलाने की आत्म बड़ी अच्छी है बड़ी सर्विस करती है आत्म अभिमान में रहे बाप को याद करते रहते हैं जहां सर्विस देखते हैं वहां भागते हैं फिर भी सवेरे उठकर याद में बैठते होंगे तो किसको याद करते होंगे शुबाबा परमधाम में याद आता होगा या मधुबन में याद आता होगा बाबा याद आता होगा ना इसमें शुबाबा है क्योंकि बाब तो अभी नीची आ गया मुडली चलाने नीची आये हैं इनका अपने घर में तो कोई काम नहीं होगा वहाँ जाकर क्या करेंगे इस तन में ही प्रवेश करते हैं तो पहले जरूर शरीर याद आएगा फिर आत्मा फलाने शरीर में जो आत्मा है यह अनन्य अच्छी है इनको सर्विस बिगर कुछ सूजता नहीं है बहुत मीठी है बाबा बैठे रहते हैं सबको देखते रहते हैं फलानी बच्ची बहुत अच्छी है बहुत याद करती है बांधेली बच्चीयों को विकार के लिए कितनी मार मिलती है कितना प्रेम से याद करती होंगी जब बहुत याद करती है तो खुशी के मारे प्रेम के आशू भी आ जाते हैं कभी कभी वह आसु गिर्भी पड़ते हैं, बाबा को और धन्दा क्या है, सब को याद करते हैं, बहुत बच्चियां याद आती हैं, फलाने की आत्मा में दम नहीं है, बाप को याद नहीं करती, किसको सुख नहीं देती, यह अपना ही कल्यान नहीं करती, बाप तो यही याद करना माना सकाश देना आत्मा का connection परमात्मा के साथ रहता है न, एक दिन आएगा जबकि बच्चे योग में बहुत रहेंगे यह भी किसको याद करेंगे तो जट साक्षातकार होगा आत्मा तो है छोटी बिंदी, साखशात कार करें, तो भी कोई समझ न सके फिर भी शरीर ही याद आता है ना आत्मा है छोटी, परन्तु याद करती है, तो उनकी आत्मा पावन बनती जाती है बगीचे में वेराइटी फूल होते है, बाबा भी देखते है यह बहुत अच्छा खुश्बुदार फूल है, यह इतना नहीं, तो पद भी कम होगा बाबा के जो मददगार बनते हैं, वही उन्च पद पाते हैं वे भी जो बाप को याद करते रहते हैं, ब्राहमन से ट्रांसफर हो, देवता बनते हैं यह वर्णन भी संगम पर ही कर सकते हैं, कि यह देवी फूल है, या सुरी फूल है, फूल तो सब हैं, परंतु वेराइटी बहुत है बाबा भी याद करते रहते हैं, टीचर अपने स्टुडेंट को याद करेंगे न, यह कम पढ़ते हैं, दिल में तो समझेंगे न, यह बाप भी है, टीचर भी है बाप तो है ही टीचर पने का जास्ती चलता है टीचर को तो रोज पढ़ाना है इस पढ़ाई की ताकत से वह पद पाते हैं सुभे को तुम सब भाई, बाप की याद में बैठते हो, वे सब्जिक्ट है याद की, फिर मुडली चलती है, वे है पढ़ाई की सब्जिक्ट, मुख्य है ही योग और पढ़ाई, उनको ज्यान और विज्यान भी कहा जाता है, यह ज्यान विज्यान भवन है, जहां बाप आक सिखलाते हैं, ज्यान से सारे सृष्टी की नौलेज मिल जाती है, विज्यान माना तुम योग में रहते हो, जिससे तुम पावन बन जाते हो, तुमको अर्थ का पता है, बाप बच्चों को देखते रहते हैं, देही अभीमानी बनने से ही भूत निकलेंगे, ऐसे नहीं सब के भूत फट से निकल जाएंगे, हिसाब किताब जब चुकतु हो, फिर चलन अनुसार ही पद पाएंगे, क्लास ट्रांसफर होते हैं, इस दुनिया का ट्रांसफर नीचे हो रहा है, और तुम्हारा उपर हो रहा है, कितना फर्क है, वह कलियोगी सेढ़ी नीचे उतरते जा और तुम पुरुशोत्तम संगम युगी सीढ़ी ऊपर चड़ते जाते हो, दुनिया तो यही है, सिर्फ बुद्धी का काम है, तुम कहते हो हम संगम युगी हैं, पुरुशोत्तम बनाने लिए बाप को आना पड़ता है, तुम्हारे लिए अब पुरुशोत्तम संगम तुमको अभी ज्यान मिला है, तब तुम समझ से हो ज्यान की एक चुटकी से आधा कल्प के लिए हम चड़ जाते हैं फिर वहाँ ज्यान की बात भी नहीं होगी यह सब बातें महारती बच्चे ही सुनकर, धारनकर और सुनाते रहेंगे बाकी तो यहां से निकले और खलास कर्म अकर्म विकर्म का राज भी भगवान ही समझाते हैं विनाश सामने खड़ा है, तुम संगम युग पर खड़े हो और मनुश्यों के लिए कल युग चल रहा है, कितना घोर अंधियारा है, गिरते ही रहते हैं कोई तो गिराने के निमित भी होगा, वे है रावन, इस सभा में वासो में कोई पतित बैठ नहीं सकता पतित वायू मंडल को खराब करेंगे, अगर कोई चिपकर आकर बैठते हैं, तो उनको चोट भी लगती हैं, एकदम गिर पड़ेंगे इश्वरिय सभा में कोई दैत्य आकर बैठते हैं, तो जट पता पड़ेगा पत्थर बुद्धी तो है ही, बाकी भी पत्थर बुद्धी हो जाएगा सो गुणा दंड पड़ जाएगा, अपने को नुकसान पहुँचाएंगे कहते हैं हम देखेंगे, इनको पता पड़ता है हमको क्या पड़ी, जो करेगा सो पाएगा, हमको जानने की जरूरत नहीं बाप से सदेव सच्चा रहना है, कहते हैं सच्च तो बिठो नच सच्चे रहेंगे, तो अपनी राजधानी में भी डांस करेंगे बाप है ही टुथ, सत्य, तो बच्चों को भी टुथ बनना चाहिए बाबा पुछते हैं, शिव बाबा कहा है, कहते हैं इसमें है परम धाम छोड़ कर दूर देश की रहने वाले आये देश पर आए उनको तो अब बहुत सर्विस करनी है, बाप कहते हैं मुझे रात दिन यहां सर्विस करनी पड़ती है, संदेशियों को भक्तों को साक्षतकार कराना पड़ता है है तो यहां ही, वहां तो कोई सर्विस नहीं, सर्विस बिगर बाबा को सुखना आये सारी दुनिया की सर्विस करनी है सब पुकारते हैं बाबा आओ कहते हैं मैं इस रत में आता हूँ उन्होंने फिर घोडे गाडी बना दी है अब घोडे गाडी में श्रीक्रिष्न कैसे बैठेंगे ऐसे भी नहीं कोई शोक होता है घोडे गाडी पर बैठने का देही अभीमानी और देह अभीमानी बनने की बातें संगम युग पर ही होती हैं और सिवाए बाब के यह बातें और कोई समझा भी नहीं सकते हैं तुम भी अभी जानते हो पहले नहीं जानते थे क्या कोई गुरु ने सिखाया गुरु तो बहुत किये कोई ने भी नहीं सिखाया बहुत लोग गुरु करते हैं समझते हैं कोई से शान्ती का रास्ता मिल जाए बाप कहते हैं शान्ती का सागर तो एक बाप ही है वह साथ ले जाते हैं सुख धाम शान्ती धाम का किसको पता ही नहीं है कल युग में है शुद्र वर्ण, पुरुशोत्तम संगम युग पर है ब्रहमन वर्ण, इन वर्णों का भी तुम्हारे सिवाई कोई को पता नहीं, यहां तो सुनते हैं, बाहर निकलने से सब कुछ भूल जाते हैं, धारना होती नहीं, बाप कहते हैं, कहां भी जाते हो, प्राइब के बात नहीं है। यह तो बाबा ने बहुत कल्यान के लिए बनाया है। किसको भी समझा कर दो। कोई सेंसिबल होगा तो कहेगा इस पर आपका खर्चा हुआ होगा। बोलो खर्चा तो होता ही है। गरीबुं के लिए फ्री है। वेह धार ना कर लें तो उंच पा सकते हैं। गरीब के पास पैसे ही नहीं तो क्या करेंगे। कोई के पास पैसे हैं परंतु मनहूस हैं। इसने प्रैक्टिकल करके दिखाया। सब कुछ माताओं के हवाले कर दिया। तुम बैठ सब कुछ संभालो। क्योंकि अब तो यह ग्यान मिला है कि पिचाडी में कुछ भी याद ना आए। अंतकाल जो स्री सिम्रे बड़ी बिल्डिंग्स आदी होंगी तो अवश्य याद पड़ेंगी। परंतु थोड़ा भी ज्यान सुना तो प्रजा में जरूर आएंगे। बाप तो है ही गरीब निवाज। कोई कोई के पास पैसे बहुत होते हैं तो भी मनहूस होते हैं। ऐसे नहीं समझते कि पहला वारिस्तो शुबाबा हैं। भगवान वारिस्तो भक्ति मार्ग में भी हैं। इश्वर अर्थ देते हैं। क्या वह कंगाल है जो उनको देते हैं। समझते हैं इश्वर के नाम पर गरीबों को देंगे तो इश्वर मित्र, संबंधी, यादी, सब कुछ बाबा को समर्पन कर दिया, यह सब कुछ आपका है, इस समय सारी दुनिया पर ग्रहन लगा हुआ है, वे कैसे एक सकिन में छूटता है, काले से गोरे कैसे बनते हैं, यह अब तुम ही जानते हो, फिर औरों को समझाते हो, जो कहते हैं हम अ दे दान तो छूटे ग्रहन, हम तुमको अविनाशी रत्न देते हैं, वे सब को देते जाओ, तो भारत पर वो सारी दुनिया पर जो राहु का ग्रहन बैठा हुआ है, वे उतर जाए और ब्रिस्पती की दशा आ जाए, सबसे अच्छी होती है ब्रिस्पती की दशा, अब त यह तो बाप है ना, बाप तुम्हारे से पुराना लेकर नया देते हैं, इसको कहा जाता है ब्रिस्पती की दशा, मुक्तिधाम में जाने वालों के लिए ब्रिस्पती की दशा नहीं कहेंगे, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप ददा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्से, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप ददा को नमस्से, नमस्से, गुड मॉर्निंग, धारना के लिए मुख्ये सार, पहली पुइंट, सदा खुशी में डांस करने के लिए, रहना है कुछ भी छिपाना नहीं है दूसरी पोइंट बाप जो अविनाशी रत्न देते हैं वे सबको बाटने हैं साथ साथ शुबाबा को अपना वारिस बना कर सब कुछ सफल करना है इसमें मनहूस नहीं बरना है वर्दान बिंदु और बूंद के महत्व को समझ अपनी स्र सिध्धी स्वरूप भव बिंदु और बूंद के महत्व को समझ अपनी स्रेष्ट सिती बनाने वाले सिध्धी स्वरूप भव शिव परमात्म की पूजा में एक बिंदु की विशेसा है दूसरी बूंद बूंद की विशेसा है दोनों का अपना महत्व है आत्मा परमात्म और प्रकृति का यह खेल अर्थात ड्रामा तीनों का ज्यान प्रैक्टिकल लाइफ में बिंदो ही अनुभव होता है और बूंद है शुद्ध संकल्पों की स्मृति जिससे मिलन की सिध्धी का अनुभव होता है रूहरिहान में प्राप्तियों की शीतल बुंदे बाप पर डालते है इसी से ही स्रेष्ट सिथी बन जाती है इसी का यादगार भक्ती में भी चला आता है स्लोगन ज्यादा बोलने से दिमाग की एनरजी कम हो जाती है इसलिए शौर्ट और स्वीट बोलो अच्छा जानने के लिए सुनते हैं आज का ज्यानमोती